पहले आज एक बड़ी खबर जिस पर हमारी खबर पर भी मुहर लगी है वो है कोल गैसिफिकेशन लेकर कोल इंडिया और बागी पीसियू कंपनी से इंग बड़ा करार भी क्या है इस पर समझते हैं कि एक जाटली कोल गैसिफिकेशन होता क्या है आशिश हमार साथ है तैयार आशिश बताईए क्या होता है ये कॉल गासिफिकेशन पांचू सबसे पहले तो मैं बता देता हूँ जो खबर आई है काफी बड़ी है क्योंकि 35,000 करोड जो पीसी उस मिलके निवेश करने वाले हैं और इसी की चलते में समझना चाता है कि गासिफिकेशन की प्रोसेस क्या है और क्यों इंपोर्टेंट है उसे synthetic gas यानी short form जो है sin gas कहा जाता है इसका इस्तमाल अगर आप देखे तो जैसे कि हम बाकी की gas के लिए करते हैं तो fertilizer बनाने के लिए किया जा सकता है power generation के लिए किया जा सकते है petrochemicals के लिए, diesel बनाने के लिए या फिर jet fuel के लिए भी इसका इस्तमाल आपको किया जा सकता है और साथ में अगर आप देखे तो इस process के द्वारा जो hydrogen अलग होता है तो आप hydrogen को भी as a fuel इस्तमाल कर सकते हैं अब देखे बड़ा फाइदे मंद coal India के लिए इसके लिए है और gasification से फायदा जो है भारत को भी देखने को मिलेगा क्योंकि यहाँ पर अगर आप देखे तो आप mining के लिए surface को बिलकुल भी अर्थ के surface को छेड़ते नहीं हो वहाँ पर अगर आप देखे तो आपको इसकी mining करने की जरुरती नहीं है कोईला आपको जमीन के नीचे से निकालना ही नहीं है तो आपका जो labor cost होता है वह बहुत कम हो जाता है करमचारी खर्च नहीं होता और coal India के लिए बहुत बड़ी headache है क्योंकि अगर आप देखे तो इनके total expenses में से 35-40% सिर्फ इनके करमचारी का खर्च होता है तो आप देखे आपको कोईला निकालने के आवश्यक्ता ही नहीं है जो अर्थ के layer में बना हुआ है वहीं से अगर आप जो चार्ट भी आपके सामने आ रहा है इसका diagram तो वहां से भी आप देखकर समझ सकते हैं कि इसको अर्थ के crust से ही आप इसको ग्यास में तबदील कर सकते हैं और जो ग्यास का import लगातार भारत में बढ़ता जा रहा है इसके लिए काफी एक अच्छा substitute है और अच्छी बात ये भी है कि अगर आप देखे तो इसमें जो लो ग्रेड वाला कोल होता है या फिर लिगनाइट है आप इसका भी इस्तमाल कर सकते हैं जो एफिशेंसी होती है वो नॉर्मल कोल बर्निंग से 30% जादा होती है तो कोल इंडिया के लिए गेम चेंजर है और हो सकता है कि इसकी डी रेटिंग हो जाए आप यह कहरे हो कि भविश्य में कोल इंडिया कोईला निकालेगी नहीं ज़रूरत ही नहीं है कोईला की सिधी गैस बना देगी सिधी गैस बना के भी बैचीगी और यह गैस बनाने की बैचने की प्रोसेस में 30% तो इनकी एफिशेंसी एनर्जी एफिशेंसी बढ़ेगी और एंप्लोई कॉस्ट काफी कम हो जाएगी इसमें तो ज़रूरत ही नहीं है आपको एंप्लोई के बराबर है अगर आपको अगर धर्टी से कोईला निकालना है तो आपको पूरी माइनिंग करनी पड़ेगी ख़दानी है और लगा सब कुछ करना पड़ेगा इसमें ज़रूरत ही नहीं है आपको दो होल बनाने है अर पानी में भी तो ऑक्सिजन है और फिर भी अलग से लगए दाला है तो पानी और एकसाठ डालना है एक होल में से और दूसरे में से गयास बनके बाहरा है तो यह इसका आविश्कार भी हुआ है नहीं सरे बहुत सालों से इतने साल तक क्यों नहीं इसमें थोड़ा सा ना अच्छा नहीं तो उसका एक और दूसर तरीका है मेरे पास शॉर्टकट वो काला पत्थर देख लो मुगी है मिताब बच्चन वाली चत्रुगंत नहीं मिताब बच्चन वो जल्दी हो जाएगा काम हो आफल आरेंज होना हो लेकिन इंट्रेसिंग चीज है तो इसमें खाल 20,000 करोड का इंवेस्टमेंट कर रहे हैं और वो जो कोईला के लिए उपर एक ओवरांग बना रहते है कि आगे इसकी सस्टेनेबिलिटी कितनी होगी कितना इस्तमाल करेंगे तो यहां पर अगर आप देखे तो कोल इंडिया के लिए काफी बढ़िया है अच्छा हो क्या ब इंट्रेस्टिंग दिख्री आपको बहुत इंट्रेस्टिंग मुझे जो आपने सवाल पूछा निल जी वो मुझे बहुत अच्छा लगा सबसे पहला भी क्वेस्टिंगा अब तक यू नहीं वा था इतने सालों से जब ग्यास की प्राइज की प्राइज है और देखेंग जिस तरी के से उपर जा रहा है तो आपका सवाल था मेरा भी होई सवाल अभी तक यह नहीं हुआ था लेट्सिंग प्राइज है अपने आपने आपने आपको के आसपास के जो लिस्टिंग वाली प्राइज है हाला कि डिविडेंड तो बहुत सारे डोलाउड किये हैं तो आपका सवाल था मेरा भी वही सवाल अभी तक यह नहीं हुआ था लेट्सिंग कुनाल जी अनी जी देखे इस पर अनी जी मैं यह कहना चाहता हूं अनी जी एक बिल गेट्स के सबसे फेवरेट ऑथर है अनी जी वेकलब स्मिल उनकी अनी जी किताब मैंने हाल में पढ़ी थी तो उन्होंने वो एनरजी पर अनी जी सबसे बड़े दुनिया के एक्सपर्ट हैं तो मैं चाहूंगा आशिश भी उनके किताब पढ़ें तो अनी जी उनका ये मानना है कि इसमें बहुत मैसिव आप देखें एमिशन्स होते हैं जाने कि अगर आप कोईले को सीधा जलाते है तो जितना कार्बन डाइकसाइड बनता है उसके मुकाबले दोगुना कार्बन डाइकसाइड ये गैसिफिकेशन करने के बाद होता है तो अनी जी इसी वज़े से शायद ये इतना पॉपिलर नहीं रहा है इसमें कोई तकनीक में बदलाव हो गया हो तो अलग बात है लेकिन मेरी राई में अनल जी मिलब जो मैंने पढ़ा है मुझे जहां तक समझ है इसमें आपको कार्बन डाइकसाइड एमिशन बढ़ जाते है नल जी बहुत बड़े पैमाने पर अधिया था मतलब कुछ ने कुछ तो इसी चीज होगी तो यह जो फुस्तक पढ़ी है आप खुद करीद लेंगी कुनाल जी से गिफ्ट मंगो बढ़िया होगा नि बढ़िया होगा नि ऐसा बोलो गाल गिफ्ट करेंगे तो ही पढ़ूँगा इस तरह से डिक्रेसमोड बे बहुत बार किया हुआ हे तो खुमिवाल कितनी कितनी दिवाली आगे चली खेंगे कुछ नी होआ इने जी जी पुछ और के खुनाल जी पने पुच्छ इहा है तो चली यह पहुर्त ऐसे हैंडर ती पहुत कि esn3ic और कोलिनिया को लेकर जो आशीश लेंगा है